Very good morning guys. So आज हम करने जा रहे हैं english का NDA सेकंड का पेपर सॉल्व जो आपका हुआ था 2022 में। तो आप देख सकते हैं ये सेट नंबर ए है, सेट नंबर ए है। तो ये इंस्ट्रक्शन आप पढ़ लेना, क्योंकि इस इंस्ट्रक्शन में क्या होता है, ब्लैक ब्लैक बॉल पेन से हमको क्या भरना पड़ता है, ओ एम आर सीट भरनी पड़ती है, ठीक है। तो हम सर्वप्रथम करेंगे सेक्शन ए का शुरू, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट। आबरा का डाबरा, डाबरा का जू। तो चलो करते हैं nda paper का सॉल्यूशन शुरू, ठीक है। तो let's begin the first question. हमको ढूंढना है, क्या ढूंढना है इसमें, एनडी एंटोनियम ढूंढना है, ठीक है। क्या ढूंढना है, एंटोनियम्स ढूंढना है। तो चलो चलो बच्चों, अब हम करेंगे एंटोनियम्स। फर्स्ट क्वेश्चन में है human craving for comfort leads to anxiety, ठीक है। तो क्रेविंग मतलब होता है बच्चों, क्या होता है, इच्छा, डिजायर होता है, वांट होता है, विश होता है, ठीक है। तो वांट इसका एंटोनियम करना है, तो इसका आंसर होगा, साफ सी बात होगा, इसका आंसर होगा डिसलाइक। क्या होगा, फर्स्ट का आंसर होगा डिसलाइक। तो बच्चों पहले का आंसर क्या होगा, डिसलाइक होगा, यस, ठीक है। तो क्रेव का आंसर होगा डिसलाइक। सेकंड क्वेश्चन है बच्चों, his writing on the object are obscure, ठीक है। तो his writings on the object are obscure. Obscure मतलब क्या होता है बच्चों, ऑब्सक्योर मतलब होता है नॉट क्लियर, ठीक है, नॉट क्लियर। तो नॉट क्लियर और जो क्लियर होगा वो क्या होगा, एंटोनियम आंसर होगा। तो ऑब्वियस मतलब होता है क्लियर, ठीक है, ऑब्वियस मतलब होता है क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है द अचीवमेंट्स, द अचीवमेंट्स, ठीक है, the achievements of the team have been monumental in the last 10 years, ठीक है। मॉन्यूमेंटल मतलब क्या होता है बच्चों, बहुत ही ज्यादा शानदार या अति विशाल बोलते हैं जिसको, ठीक है, बहुत ही ज्यादा शानदार। तो इसका एंटोनियम ढूंढना हमको, तो इसका एंटोनियम होगा अनइम्प्रेसिव। क्या होगा बच्चों, अनइम्प्रेसिव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है his frail appearance was considered a merit, ठीक है। तो फ्रेल मतलब क्या होता है बच्चों, फ्रेल मतलब क्या होता है, फ्रेल मतलब होता है वीक, और हमको वीक का एंटोनियम चाहिए, तो इसका आंसर होगा स्टडी। क्या होगा, स्टडी। स्टडी मतलब होता है रोबस्ट या हेल्थी। मैंने ऑफलाइन क्लास में बहुत बारी बताया और पूरे जितने क्वेश्चन है बच्चों आपका ऑफलाइन क्लास में मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हैपलेस, हैपलेस कौन होता है बच्चों? हैपलेस कौन होता है? हैपलेस बताओ। हैपलेस वो होता है जो अनलकी होता है या अभागा होता है, अनफॉर्चुनेट वाला बंदा को हम बोलते हैं हैपलेस, ठीक है। तो इसका एंटोनियम होगा बच्चों फॉर्चुनेट, भाग्यशाली, ठीक है, फॉर्चुनेट, फॉर्चुनेट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। छठवां क्वेश्चन आपका, yes, his ideas have always been eccentric, ठीक है, his ideas have always been eccentric. तो एसेंट्रिक कौन पर्सन होता है? जो स्ट्रेंज होता है। कैसा होता है? स्ट्रेंज होता है, ठीक है। तो इसका स्ट्रेंज या अनयूजुअल होता है, तो इसका हमको एंटोनियम चाहिए, तो वो क्या होगा? नॉर्मल पर्सन होगा। यस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the land appears to be parched. Parched मतलब क्या होता है बच्चों? पार्स्ड मतलब होता है ड्राई, ड्राई, ठीक है। पार्स्ड मतलब होता है ड्राई, सूखा। बट हमको चाहिए एंटोनियम, तो एंटोनियम क्या होगा ड्राई का? वेट, गीला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the newly made road was smooth, ठीक है। तो जो नई नई रोड थी वो क्या है? स्मूथ है, ठीक है। तो स्मूथ, स्मूथ का आंसर बहुत बच्चों ने वाइंडिंग लगा दिया होगा, पर इसका वाइंडिंग आंसर नहीं है। वाइंडिंग मतलब होता है जिग जैग, टेढ़ी मेढ़ी रोड, ठीक है। बट हमको टेढ़ी मेढ़ी रोड नहीं बनानी है, हमको बनानी है क्या, क्या रोड चाहिए हमको? तो हमको चाहिए बेकार सी रोड चाहिए हमको, रटेड, रटेड, रफ रोड, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ए, रटेड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, प्लेनिट्यूड। प्लेनिट्यूड मतलब क्या होता है? प्लेनिट्यूड मतलब क्या होता है? प्लेनिट्यूड मतलब होता है अबंडांस। क्या होता है बच्चों? प्लेनिट्यूड मतलब होता है अबंडांस, पर्याप्त मात्रा में, ठीक है, पर्याप्त मात्रा में। तो इसका आंसर होगा अबंडांस। बट हमको एंटीनियम चाहिए, क्या चाहिए? एंटोनियम। तो इसका होगा इनसफिशियंसी। क्या होगा? इनसफिशियंसी, ठीक है। और ये सारे इसके अबंडांस, एम्पल, प्लेथ्रो, ठीक है, ये क्या है? इसके सिनोनिम है, बट हमको चाहिए एंटोनिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है इरिफ्यूटेबल, ठीक है। इरिफ्यूटेबल मतलब जिस पर हम आर्ग्यू ना कर सके, ठीक है, जिस टॉपिक पर हम आर्ग्यू ना कर सके उसको बोलते हैं इरिफ्यूटेबल। मतलब इसका हमको चाहिए एंटोनियम, तो इसका एंटोनियम होगा क्या होगा बताओ? क्वेश्चनेबल, जिस पर हम क्वेश्चन कर सकते हैं। यस, तो, तो right answer will be questionable, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट, ठीक है, नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। सिनोनिम क्या है बच्चों? सिनोनिम है, और सिनोनिम भी सारे मैं आपको करा चुका हूँ एनडीए के पेपर में। तो Ravi told his friend that he had no intention to malign her, no intention to malign हर, ठीक है। तो मैलिग्न मतलब क्या होता है बच्चों? मैलिग्न मतलब क्या होता है? वेट अ सेकेंड। मैलिग्न मतलब होता है किसी को बदनाम करना, ठीक है, किसी को बदनाम करना, स्लैंडर। इसका आंसर क्या होगा? स्लैंडर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और अगर हम इसका एंटोनिम तो प्रेज होगा, किसी को प्रेज करना, ठीक है। Sheila appear to be vex many times I have teach you, many times I have taught you guys, so let's vex. Vex मतलब होता है किसी को गुस्सा दिलाना, ठीक है। एंग्री, इरिटेट, तो इसका आंसर होगा डिसप्लीज्ड। क्या होगा बच्चों? डिसप्लीज्ड, ठीक है, डिसप्लीज्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रीकंसेप्शन। प्रीकंसेप्शन मतलब क्या होता है? तो प्रीकंसेप्शन मतलब होता है जिस चीज का आभास हो जाता है, ठीक है, जिस चीज का हमको पहले से आभास हो जाता है, दिस इज कॉल्ड प्रीकंसेप्शन। तो इसका आंसर होगा नोशन। क्या होगा answer? A will be right. Okay, next question है all mortal elements are in impermanent, ठीक है। तो मॉर्टल बच्चों, मॉर्टल कौन होता है? मॉर्टल होता है जो टेम्पररी होता है। क्या होता है? टेम्पररी होता है, तो टेम्पररी इसका आंसर होगा। और इमॉर्टल वो होता है जो कभी मरता नहीं है, अजय अमर। तो गाइस 15 वाला क्वेश्चन आपका, the itinerary of the groups visit to hills was given to everyone, ठीक है। इटेनरी क्या होता है बच्चों? इटेनरी क्या होता है? इटेनरी होता है यात्रा का प्लान, किसी भी यात्रा का प्लान, तो उसको हम इंग्लिश में बोलेंगे शेड्यूल। क्या बोलेंगे? शेड्यूल। तो answer C will be the right answer. Next question आपका, तो आपका 18 वाला क्वेश्चन है, सॉरी 16 वाला क्वेश्चन आपका, the effort was to harness the power of nature, ठीक है। हार्नेस का क्या मतलब होता है बच्चों? हार्नेस का मतलब होता है कंट्रोल करना, किसी भी चीज को कब्जे में लेना या कंट्रोल करना, ठीक है। तो इसका आंसर होगा डी, सिनोनिम मांग रहा है तो डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, the fickle nature of humans, ठीक है। फिकल नेचर कैसा होता है? फिकल नेचर कैसा होता है? फिकल नेचर होता है वैसिलेटिंग, ठीक है। वैसिलेटिंग मतलब, मतलब क्या होता है फिकल नेचर? अनस्टेबल, जो, जो पर्सन क्या होता है अनस्टेबल होता है, या जिनका माइंड अनस्टेबल होता है वो होता है फिकल पर्सन, वैसिलेटिंग, ठीक है। Answer A will be the right answer. 18 question है द, तो कैलामेटस क्या होता है? कैलामेटस होता है आपदा वाला, ठीक है, कैलामिटी वाला, तो इसका आंसर होगा कैटास्ट्रोफिक, कैटास्ट्रोफिक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 19, he was appointed as a honorary member of, ठीक है, ऑनरेरी कौन होता है, ऑनरेरी पर्सन कौन होता है, जिसको अनपेड, जिसको अनपेड होता है, ठीक है, अनपेड मतलब जिसको पेमेंट पे काम नहीं करता वो पर्सन, और वो होता है ऑनरेरी पर्सन, ठीक है, honorary person. The church decided to, ठीक है, एक्स कम्युनिकेट, एक्स कम्युनिकेट क्या होता है, जिसको कम्युनिकेशन से बाहर निकाल दिया जाता है, ठीक है, एक्सपेल कर दिया जाता है, रिमूव कर दिया जाता है, तो इसका आंसर होगा सी, ठीक है, यस। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट बढ़ते हैं, ऑर्डरिंग द, ठीक है, ऑर्डर, पी क्यू आर एस वाले क्वेश्चन आ चुके हैं आपके, तो पी क्यू आर एस वाले क्वेश्चन में इस बार ही आपका पेपर मॉडरेट हुआ, मॉडरेट है पेपर, और जिस बच्चे ने पूरी तैयारी की होगी वो 45 प्लस आराम से ला देगा, ठीक है। तो सारे क्वेश्चन रिपीटेड हैं, सारे क्वेश्चन आपको ऑफलाइन बैच में करा रखे हैं, ठीक है। तो पी क्यू आर एस में पहला 21 का आंसर क्या है, 21 का आंसर होगा आपका, ठीक है, एस से स्टार्ट, सब्जेक्ट कहाँ से हो रहा है, स्टार्ट हो रहा है एस से, ठीक है, तो सब्जेक्ट एस वाला एक ही ऑप्शन है, तो इसका आंसर होगा ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देयर इज 22 इंश्योरेंस, ठीक है, तो 22 में आपका आंसर हो रहा है आपका 22, यस 22 में हो रहा है आपका 22 का आंसर है बच्चों एस, तो एस क्यू पी आर से हो रहा है, तो इसका आंसर है डी। आप मिलान कर लीजिएगा अपने क्वेश्चनों में कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, ठीक है। 23 का आंसर है आपका if you do not reflect, ठीक है, 23 का आंसर होगा आपका बी, क्या होगा बी, क्योंकि क्यू से क्या हो रहा है, स्टार्टिंग हो रहा है और उसके बाद सीधा पी पे हो रहा है, ठीक है। तो पी क्यू आर एस आपके कोई भी एग्जाम हो, सारे एग्जाम में बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 24 का, 24 का आंसर होगा आपका, यस 24 का आंसर होगा आपका डी, क्या होगा डी आंसर होगा, राइट आंसर विल बी 24 का डी होगा। 25 का आंसर होगा आपका आ, 25, यस, तो 25 का आंसर हो रहा आपका D, yes D, P Q R S इसमें डी में सब्जेक्ट एस से स्टार्टिंग हो रहा है, ठीक है, एस से स्टार्टिंग हो रहा है। 26 का होगा आपका सी। क्या होगा बच्चों? सी। एस के बाद पी वाले में सब्जेक्ट आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन का होगा बच्चों आपको, ट्वेंटी सेवन का क्या होगा आपका? आ, ट्वेंटी सेवन, ठीक है। ट्वेंटी सेवन का होगा आपका डी। क्या होगा आंसर? डी। तो आप देख लीजिएगा आपके कितने सही आ रहे हैं, कितने गलत आ रहे हैं, और कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। और जो जो पढ़ाया है सारे क्वेश्चन उन्हीं में से बने हैं, ठीक है। ट्वेंटी एट का है आपका बी। ट्वेंटी एट का आंसर क्या होगा? बी, यस। ट्वेंटी नाइन का आंसर क्या होगा बच्चों? ट्वेंटी नाइन का आंसर होगा, ट्वेंटी नाइन का आंसर होगा आपका ए, ठीक है। क्यों और एस, एस के बाद हो रहा है क्यों, ठीक है। थर्टी, थर्टी का आंसर क्या होगा बच्चों? थर्टी का आंसर होगा आपका, स्टार्टिंग कहाँ से है? आ, पंडित, ठीक है, पंडित रामाबाई क्या आपका, यस। फॉर नहीं होगा, एस भी नहीं होगा, एस भी नहीं होगा। तो पंडित क्या है? पंडित रामा, रामाबाई क्या है आपका? सब्जेक्ट है। तो इसका आंसर होगा आपका सी। क्या होगा बच्चों? सी। तो C will be the right answer. Next चलते हैं स्पॉटिंग एरर्स, ठीक है, स्पॉटिंग एरर्स। तो स्पॉटिंग एरर्स बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Our greatest glory is no in never falling, ठीक है, और raising every time we fall, ठीक है, raising every time we fall, raising every time we fall, yes. तो रेजिंग नहीं होता बच्चों जब हम खुद गिरते हैं और खुद उठते हैं, ठीक है। तो राइज का यूज करते हैं, जैसे सन अपना आप आता है ना, तो sun rises in the east, raise नहीं होता। रेज तब आएगा जब किसी चीज को बढ़ाया जाता है, उठाया जाता है, ठीक है, या कोई मुद्दा या प्रश्न बढ़ाया जाता है, उठाया जाता है, ठीक है। तो सी में क्या होगा? एरर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, Rahim was one of that selected for the award, ठीक है, सिलेक्टेड। तो बच्चों Rahim was subject plus was, ठीक है, वन ऑफ द के बाद आता है आपका प्लूरल नाउन, तो दैट नहीं होगा यहाँ पर, यहाँ पर होगा दोस्त, वन ऑफ दोस्त, ठीक है, उनमें से क्या था? एक था रहीम, ठीक है, तो ए वाले में होगा एरर, ठीक है। नेक्स्ट है Sujani has met her old friend Guru before, yes, तो पास्ट परफेक्ट बच्चों ए में होगा हेड, यहाँ पर क्या होगा? हेड, पास्ट परफेक्ट, ठीक है, पास्ट परफेक्ट, ए में होगा एरर।
थर्टी फोर है दिस मॉन्यूमेंट, बच्चों monument to be one of the, तो मैंने आपको वन ऑफ द बताया था ना, वन ऑफ के दा, दा के बाद आता है प्लूरल नाउन, ठीक है, प्लूरल नाउन, तो वन ऑफ द मॉन्यूमेंट्स होगा, ठीक है, मॉन्यूमेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अमित टोल्ड टू दिव्या, बच्चों टोल्ड टू कभी नहीं होता है, said to equal to told होता है, ठीक है, said to equal to told होता है। जैसे look into, look into equal to investigate होता है, या enter equal to equal come into होता है, ठीक है, entered equal to come into होता है। तो टोल्ड टू नहीं होता है, सेड टू होता है, तो ए में होगा एरर, तो यहाँ पे टोल्ड, खाली टोल्ड आएगा, टोल्ड के पीछे टू नहीं आएगा। इफ यू हैव आस्क्ड मी, ठीक है बच्चों इमेजनरी, तो इफ यू हैड आएगा, क्या आएगा, हैव की जगह में हैड आएगा, क्योंकि यहाँ आई वुड हैव है ना, तो इसलिए इमेजनरी स्टेटस है, ठीक है। ऑफलाइन बैच में पढ़ा चुका मैं पूरा, तो यहाँ पर आंसर फटाफट हो रहा है, ठीक है। तो नेक्स्ट थर्टी सेवन, इफ आई विल, तो ये भी क्या है, इमेजनरी स्टेटस है, ठीक है। इफ आई वर होता है, इफ आई वर होता है, ठीक है। पहले वाले क्लॉज में क्या था, सब्जेक्ट प्लस हेड, यस। तो a bird in hand is better than two in the bush, ये कभी नहीं होता बच्चों, प्रोवर्ब्स कभी चेंज नहीं होती है। जैसे honesty is the best policy होता है, तो a bird in the hand होता है, पहले बात हैंड के आगे क्या लगेगा, द, और इज बेटर नहीं होता, इज वर्थ टू होता है, ठीक है। तो यूपीएससी ने ये क्वेश्चन दिया और इसमें भी एरर है और इसमें भी एरर है, तो दोनों में एरर है बच्चों। ये डिपेंड करता है यूपीएससी, यूपीएससी किस, किस पे <clears throat> आंसर बताती है आपको। वैसे प्रोवर्ब्स कभी चेंज नहीं होती है, जैसे prevention is better than cure, तो प्रिवेंशन क्या होती है, क्योर, ठीक है। तो वॉज नहीं होता, वर नहीं होता, विल नहीं होता, तो इस क्वेश्चन में मिसकंसेप्शन क्वेश्चन है, तो आप इसको देख लेना। और ये डिपेंड करता है यूपीएससी पे कि यूपीएससी क्या करता है इस क्वेश्चन का, ठीक है। दोनों में वैसे एरर है, ठीक है, ए बी में। थर्टी नाइन, थर्टी नाइन, ठीक है। ऑनेस्ट के आगे क्या आता है, ऑनेस्ट, ऑनेस्ट, ठीक है, ऑनेस्ट, आर्टिकल एन आता है, ठीक है, ओ का साउंड आ रहा है, ठीक है, वोवल्स का साउंड आ रहा है, तो एन ऑनेस्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थो his progress, इनडिफरेंट होता है बच्चों, फॉर डिफरेंट कभी नहीं होता है, इनडिफरेंट होता है, क्या होता है, इनडिफरेंट होता है, ठीक है, अलग अलग डायरेक्शन में, इनडिफरेंट मतलब होता है अलग अलग डायरेक्शन में। इडियम एंड फ्रेजेस एकदम धड़ाधड़ करेंगे, ठीक है, रफ्तार में करेंगे क्योंकि क्वेश्चन उड़ते जाएंगे, ठीक है, क्वेश्चन उड़ते जाएंगे, क्वेश्चन सारे पढ़ा रखे हैं आपको, एकदम आग लगा देंगे यूपीएससी में, ठीक है। वैसा आग नहीं लगाना है बच्चों, ऐसा नहीं कि यूपीएससी पेपर में आग लगा दी। बच्चों इस क्वेश्चन को धड़ाधड़ करो। अब क्वेयर फिश कौन होता है, बहुत बड़ी पढ़ा चुका हूँ। क्वेयर फिश होता है बच्चों स्ट्रेंज पर्सन, ठीक है, एसेंट्रिक स्ट्रेंज पर्सन होता है queer fish. Yes. Eat like a bird, जो बर्ड की तरह खाता है तो होता है ईट वेरी लिटिल, ठीक है, eat very little. Next question आपका लॉक हॉर्न्स, हॉर्न्स अगर कोई अपना सींग लॉक कर देता है, क्या करता है, क्या कर देता है, लॉक कर देता है, ठीक है, तो इसका मतलब होगा argue about something. Lock horns मतलब होता है अगर कोई आर्ग्यू करता है, तो इसका आंसर होगा बी, ना कि सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अर्ली बर्ड कौन होता है बच्चों? अर्ली बर्ड वो होता है जो सुबह जल्दी उठता है, ठीक है, तो फर्स्ट अराइवल, फर्स्ट अराइवल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों बी इन द पिंक, जब आप बी इन द पिंक होते हो तो इसका मतलब होता है आप क्या होते हो, बहुत ज्यादा हेल्थी होते हो, ठीक है, या टू बी हेल्थी, हेल्थी होना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों बी इन द रनिंग, ठीक है, बी इन द रनिंग, तो बी इन द रनिंग होता है जब आप किसी बैड स्टेट टू स्पीक होता है, ठीक है, bad state to speak, sorry, be in the running का मतलब होगा in a good position to win, ठीक है, in a good position to win, yes. Next 47 का होगा अ सी चेंज, अ सी चेंज, जब कुछ बड़ा बदलाव होता है तो अ सी चेंज होता है, ठीक है, तो इसका आंसर होगा अ कंप्लीट चेंज। नेक्स्ट है अ पर्ल ऑफ विजडम, ठीक है, अ पर्ल ऑफ विजडम, तो अ पर्ल ऑफ विजडम मतलब क्या होता है बच्चों? अ पर्ल ऑफ विजडम मतलब होता है an important piece of advice. C will be the right answer. 49 का be in seventh heaven, be in seventh heaven, अगर आप सेवंथ हेवन में होते हो, किसी सेवंथ स्वर्ग में होते हो, तो मतलब एक्सट्रीमली हैप्पी, ठीक है, extremely happy. Be in the red, बच्चों जब आप बी इन द रेड में होते हो तो इसका मतलब होता है आप पेनीलेस, कंगाल होते हो। क्या होते हो? कंगाल, तो पैसे की तंगी होती है, पेनीलेस, तो to owe money to a bank, ठीक है, to owe money to the bank. तो बच्चों तालीम नहीं दी जाती है परिंदों को उड़ाने की, ठीक है, तालीम नहीं दी जाती है परिंदों को उड़ाने की, वो खुद ही समझ लेता है ऊंचाइयाँ आसमानों की, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ लक आपके आंसर के लिए, और मॉडरेट पेपर था, ज्यादा कठिन भी नहीं था। सो jai hind, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट सीडीएस के पेपर में।